नवास्कार दोस्तो नौलेज मंत्रा चैनल में आपका एक बार्फिर से बहुत-बहुत स्वागत है अब आधार का धारक अपना ये जाच कर सकते हैं कि उनका बायोमेट्रिक डेटा कहां-कहां पर यूज किया गया है आधार प्रभंदन करने वाली यूनिक पहचान प्राधिकरन यानि की UIDAI समय की अवधी में उपयोग होने वाले कार्ट की हिस्ट्री देखने का विकल्प दे रहा है जिसमें की UIDAI साथ महिने के हिस्ट्री देता है जिससे आप आसानी से इसको चेक कर सकते हैं अपने के यूरेल में जाकर UIDAI टाइप करना होगा आपको वेब साइट पर जाने के वाद आपके होम पेज पर जाईए और वहां आधार से और टाइप के ताहद आधार अर्ट इनक्शन हेस्ट्री का विकल्प दिखेगा जिस पर क्लिक करके और इस पेज पर लॉग इन करने पर पेष्ट कर ले और वैसे ही आप जो सिक्यूर्टी कोट लिखर है उसको भी एंटर करके और वहां पर कॉपी कर ले काफुज पेश्ट करने के बाद आपको जने आइक करना होगा इसके बाद पर नए पेज में उस प्रमानिकरन के प्रकार का चैयन करना होगा जिसे आप देखना चाहते हैं जैसे कि UIDAI Biometrics जन साइंकिंग की OTP बहुत सारे विकल्प दे रहा है जो की आपको आधार द्वारा किये अगर प्रतेक प्रवेश्टी की जाज के लिए इन सभी विकल्प को जुन सकते हैं जिस तारिक से आप अपने आधार का इतियास जानना चाहते हैं उसे तर्च करें और OTP इंटर करते हैं और OTP एंटर करने के बाद सब्मीट पर क्लिक कर दें इसके बाद आपको नेक्स्ट पेज ओपन होगा जिसमें परिडाम मिलेगा वो दिनांग समय और उपयोग के आधार पर प्रमानी करन के रूप में दिखेगा यह सेवा उपयोग करता को अपने आधार की गतिविदियो को ट्रेक रखने में मदद करेगी तो इस प्रोसेस को फॉलो करके आप भी अपने आधार हिस्ट्री को चेक कर सकते हैं कि आपका आधार कार्ट कब और कहां पर यूज हुआ है दोस्तो इस वीडियो में इतना ही अगर आपको कोई सुझाव या सिकायत हो तो मुझे कमेंट करें कमेंट बॉक्स में अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी हो तो इसको लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ सेयर कीजिए और नौलेज मुंतर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं जो भी नए वीडियो डालू उसके नोटिफिकेशन्स आपको सबसे पहले मिल जाए तो फिलहाल के लिए इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जय ही